नमस्कार दोस्तों मैं सुझीत कुमार सिंग एडवांस एक्सल ट्रेडिंग से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब वीडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीखते हैं कंप्लीट एडवांस एक्सल तो दोस्तों हम आज डिसकॉस करने जा रहे हैं एक कोश्चन्स जो हमारे एक वीवर ने मुझे से पूछा है कल उन्होंने कॉल किया था लेकिन किसी कारण से कल में इसकी वीडियो नहीं बना पाया तो आज मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो कॉश्चन ही है कि उनको डेट हाइलाइट करना है लेकिन सिस्टम डेट से 30 दिन पहले की डेट करना है और हमेशा सिस्टम डेट के साथ चेंजी भी होना चाहिए तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक चीछ सेर कर देता हूं कि मैं अपने यूटूब पे तक्रीबन 3500 वीडियोज अप्लोड कर रखता हूं तो आप बाकी वीडियोज भी देख सकते हैं उसके लिए आप मेरी चैनल पे चले जाएं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने या फिर IPT इंडिया सर्च करें वहाँ पे मेरे सारे वीडियो जो आपको दिख जाएंगे और कभी भी किसी तरह की प्रॉल्म ही तो मुझे आप कॉल कर सकते हैं हम आपको पूरी सपोर्ट करेंगे पूरी कinen वीडियो आम हमारी बिखती आप पेंडी ब्राइब है पूरी कोल्म को सेलेक्ट नहीं करेंगे सिर्फ एक cell को select करेंगे Condition formatting के new rules में used formula जी हाँ दोबारा बताता हूँ हम एक single cell को select करेंगे Condition formatting के new rules के used formula पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे simple सा करसा रखेंगे यह जो है less than होना चाहिए इससे तो today today का formula क्या करता है current system date देता है minus 30 और जो dollar sign है इसमें से जो row number का यह का dollar है ओ आप हटा देंगे यहाँ यहाँ दखेगा row number का यह का dollar हटा देंगे फिर format cell में जाके आप अपनी जो formatting करना चाहते ओ formatting चूज कर लीजिए और फिर ok कर देजिए और फिर यहाँ से एकर देजिए अब बात यह 30 दिन पहले की date highlight करना है तो वो तो ठीक है लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं नहीं 30 दिन पहले वादा date highlight हो तो आप जो है manual जूल में जाके यहाँ गेटर देन दिया है इसको equal to कर दीजेगा आपका वो ही date highlight होगा जो 30 दिन पहले की date है तो मैं confused हो गया था कि तुन्होंने पहले की date बोली थी या उससे पहले लिस्तारी date या वो particular date थी देखी हाँ आपका सामने एक April अब एक माई आज है या एक April highlighted हो गया तो 30 दिन पहले की date highlight हो गया तो conditional formatting के new rules में used formula में हमने जाके formal लगा जा है I hope कि आपका समझ में आ गया होगा तो भी कुछ दिक्कत होगा मुझे आप call कर सकते हैं हमारे साथ class अगर join करना है आपको तो में website iptindia.com पे जाके demo class का form बर दीजिए कुछ classes demo लीजिए अगा अच्छा लगा तो joining process को follow की दिए thank you